हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Laravel के अंदर Middleware Group के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा Middleware Group होता क्या है, आफ्टर that मिडलवेयर्स का ग्रुप कैसे बनाते हैं वो देखेंगे, एंड then जो हमारा ग्रुप ऑफ मिडलवेयर बनेगा उसको राउट वाले ग्रुप के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हैं और एक Single Route के ऊपर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, ध्यान रखना है आपको, जब भी आप लोग एक ग्रुप बनाते हो मिडलवेयर्स का तो उसको Single Route के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो और राउट्स के ग्रुप के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो। और लास्ट में कुछ इंटरव्यू क्वेश्चन भी डिस्कस करने वाले हैं। ये Laravel 11 की हमारी प्लेलिस्ट है जो आपकी डेफिनेटली हेल्प करने वाली है Laravel की जॉब में, प्रोजेक्ट में, इंटरव्यूज के अंदर। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाल दिया है। एक चीज आपको पता होगी कि जब भी हम लोग मिडलवेयर बनाते हैं ना, तो उनको हम लोग चाहे तो Single Route के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, चाहे तो उनको Route Group के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं, और चाहे तो उनको सारे के सारे राउट्स यानी कि मिडलवेयर को ग्लोबल बना सकते हैं, जो पूरे की पूरी एप्लीकेशन के राउट्स के ऊपर अपने आप एप्लीकेबल हो जाएगा, राइट। बट बहुत बार एक इशू ये हो सकता है कि मान लो आपको एक Single Route के ऊपर मिडलवेयर अप्लाई करने हैं, बट वो एक मिडलवेयर नहीं, एक से ज्यादा हो सकता है, आपको दो, तीन, चार या फिर दस मिडलवेयर अप्लाई करने हैं Single Route के ऊपर। तो उस केस के अंदर क्या करोगे? या फिर आप ये कह सकते हो कि आपके पास सौ राउट हैं और उनमें से दस राउट के ऊपर आप चाहते हो कि आपके पांच मिडलवेयर अप्लाई हो जाएं, तो उस केस के अंदर क्या करोगे? तो एक एक मिडलवेयर अप्लाई करना Single Route के साथ और राउट ऑफ ग्रुप के साथ थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, एक ग्रुप बना लेते हैं मिडलवेयर का, एंड then पूरे के पूरे ग्रुप को हम लोग चाहे तो Single Route के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं और चाहे तो राउट के ग्रुप के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अब इसको मैं डिटेल में प्रैक्टिकली करके दिखाता हूं आपको और अच्छे से चीजें समझ में आएंगी, राइट। तो अभी के लिए मेरे पास बस एक ही राउट है यहाँ पे, welcome वाला। तो मैं क्या करता हूँ ना, एक व्यू बनाता हूँ मैं सिंपली, ठीक है। सो मैं यहाँ पे बनाता हूँ PHP artisan make, इसका मैं यहाँ पे नाम रखता हूँ लेट से होम, और ओके कमांड गलत कर दी, make view and then view का नाम which is home, और सेम इसी तरीके से मैं एक अबाउट भी बना लेता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास अब दो व्यू हो गए। मैं इन दोनों के लिए सिंपल सा राउट बनाता हूं। सबसे पहले यहाँ पे लिखता हूं राउट कॉलन व्यू, और यहाँ पे लिखूंगा सिंपली होम, एंड then यहाँ पे हम लोग करेंगे होम वाले व्यू को कॉल, और सिमिलरली हम लोग व्यू के लिए भी क्या, अबाउट के लिए भी एक राउट बना सकते हैं, ठीक है। दोनों हो गए ये। अब मैं इन दोनों को एक्सेस करने की कोशिश करूंगा तो बहुत सिंपल है, PHP artisan server को रन करूंगा एंड then यहाँ पे आके हम लोग क्या करेंगे, होम को रन करके देख सकते हैं। सिमिलरली हम लोग यहाँ पे अबाउट को भी रन करके देख सकते हैं, जो कि दोनों परफेक्टली काम कर रहे हैं। कुछ टेक्स्ट दिख नहीं रहा, सही कह रहे हो, because इसके अंदर हमने कुछ डाला ही नहीं है। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ होम पेज और यहाँ पे डाल देता हूँ एच वन, about page, right. So दोनों परफेक्टली काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, इस तरीके से आप देख पा रहे हो, ठीक है। बट अब क्या है, मैं चाहता हूं कि मेरे पास ना जो ये होम वाला राउट है इसके ऊपर आ, दो मिडलवेयर अप्लाई हो जाएं। अब आप बोलोगे आपको इस Single Route के ऊपर दो मिडलवेयर क्यों अप्लाई करने हैं? मैं दो मिडलवेयर इसलिए चाहता हूं, एक तो मैं ये चाहता हूं कि जो होम पेज है ना इसको वही लोग एक्सेस कर पाएं जिनकी एज 18 से अबो हो, राइट। जस्ट अज्यूम कि ऐसा कोई जरूरी नहीं होता, मैं जानता हूं कि 18 से ऊपर ही एक्सेस करे मोस्टली वेबसाइट के अंदर, बट ठीक है एक बार के लिए मान लो कि हम ये चाहते हैं कि जिसकी एज 18 से अबो है वही हमारे होम पेज को एक्सेस कर सकता है। दूसरी चीज, ये होम पेज है ना बस किसी एक स्पेसिफिक कंट्री से ही एक्सेस किया जा सकता है। फॉर एग्जांपल अभी के लिए मान लो कि हम चाहते हैं कि ये पेज बस अगर इंडिया कंट्री से ही एक्सेस करा जा, जा सकता है और किसी कंट्री से एक्सेस नहीं करा जा सकता। सो, मुझे दो कंडीशंस बनानी है, पहली एज चेक की, दूसरी कंट्री चेक की। तो मैं इसके लिए दो मिडलवेयर बनाऊंगा और दोनों मिडलवेयर को इस एक राउट के साथ अप्लाई करूंगा। कैसे? उस केस में मैं क्या करूंगा, एक ग्रुप बना लूंगा। एक एक मिडलवेयर अप्लाई करने से बेटर ये है कि मैं दोनों का ग्रुप बना लूंगा, राइट, एंड then मैं इस राउट के ऊपर अप्लाई कर दूंगा। अभी हम लोग एक दो मिडल मिडलवेयर बनाते हैं। Then इसके लिए मैं क्या करता हूं, यहाँ पे लिखता हूं PHP artisan make middleware and middleware का नाम, जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूं एज चेक, एंटर करा, बन गया। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पे बनाता हूँ कंट्री चेक, चेक का सी कैपिटल कर देते हैं, राइट, अब ठीक है, या और ये मैंने एक और बना दिया। तो अभी आप जाओगे यहाँ पे एच टी टी पी के अंदर मिडलवेयर के अंदर आपको दो यहाँ पे चेक दिख जाएंगे, ठीक है। सो मैं अभी के लिए मैं कंडीशन भी लगाऊंगा, बट पहले यहाँ पे क्या करता हूँ, एक इको एको लगा देता हूँ सिंपली, और इसमें करूंगा कंट्री चेक, ठीक है। सिमिलरली इसके अंदर मैं यहाँ पे आके करता हूँ इको एज चेक, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, दो हम लोगों ने यहाँ पे एको लगा दिए। अब मैं क्या चाहता हूं कि दोनों का एक ग्रुप बना दूं, दोनों राउट्स का, एंड then उनको एक साथ अप्लाई कर दूं हमारे होम वाले राउट के ऊपर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। देन उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें जाना पड़ेगा हमारी app dot P H P वाली फाइल के अंदर, और इसके अंदर जो आपको मिडलवेयर दिख रहा है ना विद मिडलवेयर, इसके अंदर आपको सिंपली लिखना है डॉलर मिडलवेयर, एंड देन इसके बाद में लिखोगे आप append to group, append to group. यहाँ पे टाइपो मत कर देना, टी का टी, टू का टी कैपिटल रहेगा, ग्रुप का फिर से जी कैपिटल रहेगा, राइट। एंड देन इसके अंदर सबसे पहले डालो ग्रुप का नाम, जैसे कि मैं ग्रुप का नाम डाल देता हूं यहाँ पे चेक वन, चेक वन करके मैंने ग्रुप बना दिया। आप कुछ भी रख सकते हो, group one, A B C, X Y Z, जो भी आपको ठीक लगे। एंड then second parameter के अंदर एरे बना के इसके अंदर दोनों मिडलवेयर को मैं यहाँ पे रजिस्टर कर सकता हूँ। एक गलती से यहाँ पे ऑलरेडी इंपोर्ट हो रखा है बिकॉज इससे पहले मैं प्रैक्टिस कर रहा था, बट मैं आपको बता देता हूँ कैसे इनको इंपोर्ट करना है। तो सिंपली आपको आपके मिडलवेयर के ऊपर जाना है, इसका नेम स्पेस, इसका पाथ कॉपी कर सकते हो। ईजी तरीका बता रहा हूँ, खुद से टाइप करना चाहो तो वो भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड देन यहाँ पे करोगे एज चेक, राइट। एंड इसी तरीके से यहाँ पे, अच्छा यहाँ पे सेमी कोलन भी लगा देता हूँ, अदरवाइज ना ये एरर दे रहा है नीचे। एंड देन यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सेमी कोलन लगाया एंड देन यहाँ पे कर सकते हैं use and then middleware, and middleware के बाद में यहाँ पे कंट्री चेक, ये भी कर दिया हम लोगों ने, राइट। सो अब अब इन दोनों का मिडलवेयर बनाना है तो मुझे उसके लिए कुछ खास नहीं करना, बस इस एरे के अंदर दोनों का नाम लिखना है, एज चेक इस तरीके से, एंड देन यहाँ पे हम लोग कर देंगे colon colon class. And similarly इसी तरीके से आप यहाँ पे कर सकते हो country check colon colon class, and that's all, right. आपका यहाँ पे जो मिडलवेयर है वो रजिस्टर हो चुका है। अब चेक कैसे करेंगे, पीएचपी आर्टिसन सर्वर को रन करो और देन इस पूरे के पूरे जो अबाउट वाला है ना इसको एक्सेस करो। क्या ये काम करेगा? अभी नहीं करेगा। आप अभी भी देख सकते हो यहाँ पे कोई भी एको नहीं आ रखा जो हम लोगों ने दोनों मिडलवेयर के अंदर लगाए थे। जैसे एप्लीकेबल होंगे दोनों के एको आ जाएंगे। बट एप्लीकेबल कैसे करना है, लास्ट चीज क्या है, आपको जाना है सिंपली आपकी वेब डॉट पीएचपी के अंदर जो आपकी राउट वाली फाइल है, एंड जिस राउट के आपके ऊपर आप अप्लाई करना चाहते हो, जैसे कि होम के ऊपर अप्लाई करना चाहते हो इस ग्रुप ऑफ मिडलवेयर को, तो आपको सिंपली यहाँ पे लिखना है मिडलवेयर एंड देन इसके अंदर लिखना है मिडलवेयर का नाम। हमारे मिडलवेयर का नाम क्या था, check one, let me see क्या नाम रखा था हम लोगों ने, हाँ यहाँ पे चेक वन रखा था, ठीक है। तो मैंने इसका नाम चेक वन रख दिया एंड देन इसके बाद मैं यहाँ पे इसको रिफ्रेश करूंगा तो देखो यहाँ पे क्या आ गया, age check and then country check. इनके बीच में स्पेस नहीं है, लाइन गैप भी नहीं है, बिकॉज जस्ट एको करा है हम लोगों ने। एंड सेम अबाउट वाले पेज के ऊपर ये चीज़ नहीं है, बिकॉज अबाउट वाले पेज के ऊपर हमने ये अप्लाई नहीं करा। अगर सेम चीज़ मैं अब अबाउट वाले पेज के ऊपर भी लगा दूंगा इस तरीके से, देन आप देखोगे कि अबाउट वाले पेज के अंदर भी चीज़ें आ गई हैं। इसको मैं वापस से हटा देता हूँ। अभी के लिए हम लोग एक राउट के साथ चेक कर रहे हैं, ग्रुप के साथ कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। सो होम के ऊपर देखो दोनों के दोनों चीज़ें अप्लाई हो चुकी हैं। अब मैं चाहता हूं कि बस एको नहीं, यहाँ पे थोड़ी सी मैं कंडीशन वगैरह भी प्रॉपर बनाऊं ताकि सही थोड़ा लगे भी तो सही। मैं यहाँ पे क्या करूंगा, इफ डॉलर रिक्वेस्ट इसकी जो एज है, dollar age is less than 18, ठीक है, अच्छा कंट्री वाला है, सॉरी, इसमें करूंगा request dot country is not equal to India, ठीक है। मैं यहाँ पे इंडिया लिख देता हूँ स्मॉल के अंदर इंडिया, ठीक है, कैपिटल वगैरह में जो भी आप कंडीशन लगाना चाहो वो लगा सकते हो। मैंने यहाँ पे लगा दी नॉट इक्वल टू दिस, तो यहाँ पे लगाई, यहाँ पे एक डाई लगा दो और लिख दो यहाँ पे you can not access this website outside to India, ठीक है। अब एक मेरे से पता है मुझे क्वेश्चन पूछोगे यहाँ पे, आ, मैं उसका आंसर दूंगा, डोंट वरी, ठीक है, डोंट वरी उसका आंसर दूंगा। तो अभी एक बार सबसे पहले यहाँ पे चेक करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ तो इसने क्या लिखा, एज चेक, यहाँ पे लिखा हुआ आ गया ये, यहाँ से इसको मैं एको को हटा देता हूँ। बट देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ आया, you can not access this website to India, you अच्छा आउटसाइड टू इंडिया लिखा हुआ, ठीक है। अगर मैं अब यहाँ पे क्वेश्चन मार्क करके लगा देता हूँ कंट्री और इसमें डाल देता हूँ यहाँ पे इंडिया एंड देन एक्सेस करता हूँ, तो देखो आप इसको होम पेज को एक्सेस कर पा रहे हो। इंडिया की जगह पे लेट से मैं यहाँ पे कर देता हूँ यूएसए और समथिंग कुछ भी कर देता हूँ, तो आपको यही मिलेगा। यहाँ पे आपको इंडिया ही लिखना पड़ेगा तभी आप एक्सेस कर सकते हो। अब आपका एक बहुत जेन्युइन क्वेश्चन आएगा, ऐसे तो कोई भी लगा देगा ना, यूएस यूएसए के अंदर बैठा, चाइना के अंदर बैठा, इंग्लैंड के अंदर, यूरोप में कहीं भी बैठ के भी इंडिया लगा देगा, तो क्या वो एक्सेस इंडिया से हो गया? मैं यहाँ पे एग्जाम्पल देके बता रहा हूँ आपको, जब आपकी वेबसाइट लाइव होती है तो आप आईपी के हिसाब से चेक कर, कर सकते हो कि किस कंट्री का आईपी बनता है, राइट। एंड देन आपको पता चल जाएगा कि ये रिक्वेस्ट किस कंट्री से आई है। और भी बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं जस्ट एग्जाम्पल देके बता रहा हूं ताकि आप इसको मिडलवेयर को समझ पाओ, ठीक है। सो इस तरीके से बनाई हम लोगों ने यहाँ पे। सेम इसी को मैं यहाँ से कॉपी करके एज वाले के अंदर यहाँ पे लगा देता हूँ और यहाँ पे चेक करता हूँ कि जो एज है ना, कंट्री डॉट एज, ये एज कैसे गेट करते हैं मैं आपको पहले बता चुका हूँ। अगर एज लेस देन 18 है तो यहाँ पे लिख सकते हैं you are under 18 and can not access this website, ठीक है, ये चीज हो गई। अब यहाँ पे आता है इंडिया तो अब चला गया, बट यहाँ पे जो ये 18 ईयर के अंडर है, इसके अलावा क्या करना पड़ेगा, अंडर एंड लगा के यहाँ पे लिख दो एज इक्वल टू 30, अब इसको एक्सेस कर सकते हैं। अब अगर यहाँ पे इंडिया में से यूएसए लिख दिया, कोई भी एक चीज गड़बड़ है तो उसी का आपको वैलिडेशन दिखेगा, you can not access this website outside to India. इसको इंडिया करोगे और एज 30 से अब वो रहेगी तो ही चीजें चलेंगी, 30 से नीचे 10 है स्टिल ये आपको एरर देगा, ठीक है। अगर दोनों आपने पैरामीटर नहीं डाले, लेट से कि आपने दोनों गायब कर दिए यहां से, स्टिल ये आपको एरर ही देगा। ऑलराइट, आपको समझ में आ गया, परफेक्ट। सो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे डबल मिडलवेयर यानी कि कह सकते हो ग्रुप ऑफ मिडलवेयर बना सकते हो। बट एक चीज और है, हमने एक राउट के ऊपर तो अप्लाई कर लिया, बट हम चाहते हैं कि हमारे पास ना बहुत सारे राउट्स हैं, जैसे कि यहाँ पे दो राउट तो हम लोगों ने, इसको मैं कमेंट आउट करके रख लेता हूँ एक बार के लिए, ठीक है। यहाँ पे एक अबाउट वाला है, एक मान लो कॉन्टैक्ट वाला है, कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट वाला, और जो कॉन्टैक्ट वाला जो बना हुआ है ना उसका मान लो कोई और पेज होगा, बट अभी मैं अबाउट वाला पेज ही लगा रहा हूँ यहाँ पे। देन उसके बाद में लेट से लिस्ट वाला कोई पेज है, आफ्टर दैट इसके बाद कोई होम वाला भी पेज है जिसका यहाँ पे होम भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे। सो, इतने सारे पेजेस हैं, राइट। तो अगर मैं यहाँ पे होम कर रहा हूँ तो अभी एक्सेस हो रहा है, लिस्ट कर रहा हूँ तो अबाउट वाला पेज एक्सेस होगा, देन कॉन्टैक्ट करूँगा तो भी अबाउट वाला पेज एक्सेस होगा। इतने सारे राउट्स के ऊपर एक साथ हम लोग ग्रुप ऑफ मिडलवेयर कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ये भी एक क्वेश्चन बनता है, विच इज वेरी सिंपल. आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे लिखना है राउट, देन कोलन कोलन लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे middleware, right, and middleware के बाद में हम लोग यहाँ पे ग्रुप डाल देंगे मिडलवेयर का। जैसे कि हमारे ग्रुप का नाम यहाँ पे क्या है, चेक वन, ये डाल दिया। उसके बाद आप यहाँ पे सिंपली लिखोगे ग्रुप, एंड देन ग्रुप के बाद में सिंपली uh, यहाँ पे लिख सकते हो फंक्शन, और इस फंक्शन के अंदर जितने भी आप मिडलवेयर डालोगे उन सब के ऊपर जो आपका जितने भी इसके बीच में जितने भी हम लोग राउट डालेंगे उन सब के ऊपर चेक वन वाला ग्रुप अप्लाई हो जाएगा। अब आप चेक कर सकते हो, जैसे कि इसको एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो, इसको एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो, लिस्ट को एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो, सबके ऊपर आपको सेम चीज़ आ रही है। और जैसे ही यहाँ पे आप लोग लिखना शुरू करते हो एज, कंट्री, सबसे पहले कंट्री का पूछ रहा है ना, ये एज का पूछ रहा है, ठीक है, एज इज लेट से 18, या आपने डाल दी तो अभी बोलेगा कंट्री का, और यहाँ पे डाल दो एंड करके कंट्री, यहाँ पे डाल दो लेट से इंडिया, राइट, तो ये अबाउट पेज आ गया। देन इसके बाद में आप यहाँ पे आओ और यहाँ पे डाल सकते हो अबाउट पेज, लिस्ट पेज, जो भी है, होम पेज वगैरह सब पे परफेक्टली काम। ये वेलकम वाला पेज आ गया, सॉरी, यहाँ पे डालते हैं हम लोग लिस्ट, एंड देन इसके बाद यहाँ पे डालेंगे। सो, सब कुछ परफेक्टली काम कर रहा है। सो, आप लोगों ने देख लिया कि किस तरीके से हम लोग एक ग्रुप ऑफ मिडलवेयर बना सकते हैं जो हम लोगों ने बनाया। इसमें दो राउट, तीन राउट, चार राउट, पांच राउट जितने बना सकते हो। अगर आप दूसरा एक और मिडलवेयर का ग्रुप बनाना चाहो तो वही बना सकते हो सेम इसी तरीके से, बस उसका नाम चेक वन की जगह पे चेक टू कर देना, चेक थ्री कर देना, जी वन, जो भी आपको ठीक लगे वो कर सकते हो। इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ बिकॉज ये वाला कोड मैं गिटहब के ऊपर डालूंगा, वहां से आपको रेफरेंस मिल जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम लोग एक मिडलवेयर का ग्रुप बना सकते हैं एंड देन उसको हम लोग एक सिंगल राउट के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं जो आपको यहाँ पे दिख रहा है, और ग्रुप ऑफ राउट के ऊपर भी अप्लाई कर सकते हैं। दैट्स ऑल. इसमें कुछ डाउट, कुछ कंफ्यूजन है आप मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। Thank you so much. ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thanks guys.